प्यारे बच्चों, आपके स्कूल में हर शनिवार को वीकली टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है और ये जे सी आर टी और जैक द्वारा किया जा रहा है। आप लोगों को देना अनिवार्य है। इस बार शनिवार को आपका भूगोल विषय का क्लास इलेवेंथ का वीकली टेस्ट हुआ था, उसका आंसर आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। इस बार शनिवार को महीने का तीसरा शनिवार है तो उस दिन छुट्टी रहेगा, इसीलिए शनिवार का जो वीकली टेस्ट होगा वो बृहस्पतिवार मतलब थर्सडे को होने की संभावना है। तो आप लोग ज़रूर वीकली टेस्ट दीजिए और इसमें जो भी क्वेश्चन आते हैं वो परीक्षा उपयोगी रहेंगे, इसलिए क्वेश्चन को बढ़िया से रखिएगा आप लोग, यदि स्कूल में मिलता है तो, और नहीं मिलता है तो इसको आप कॉपी में लिख के रख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, इरेस्टोस्थनीज ने किया था। आपका दूसरा क्वेश्चन है, विषय वस्तुगत क्रमबद्ध उपागम का प्रवर्तक किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है हम्पबोल्ट को। यहाँ आपका तीसरा ऑप्शन जो है वो सही है, हम्पबोल्ट। फिर तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा प्रश्न कार्यकरण संबंध से जुड़ा हुआ है? तो ये आपका जुड़ा हुआ है क्यों। तीसरा का हो जाएगा पहला क्यों। चौथा है, पृथ्वी का आकार को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी का आकार को हम लोग भू आभ कहते हैं, भू आभ। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। पांचवा है, जीवन का विकास लगभग कितने करोड़ वर्ष पहले आरंभ हुआ था? तो ये जो हुआ था ये आपका हुआ था तीन सौ अस्सी करोड़ वर्ष पूर्व। तो यहाँ पर आप पांचवा का डी हो जाएगा। छठा है, पृथ्वी की प्रारंभिक वायुमंडल में कौन सी गैसों की अधिकता थी? तो यहाँ थी आपका ए ऑप्शन हो जाएगा हाइड्रोजन व हीलियम। सातवां नंबर क्वेश्चन है, किस युग को डायनासोर का युग कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका जुरेसिक युग को। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। निहारिका परिकल्पना किस विद्वान ने दिया है? तो ये आपका दिया है लाप्लेस ने। आठवां का हो जाएगा ए लाप्लेस। फिर है, पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? तो पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो है आपका छह हज़ार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है।
दसवां है, भूकंप के कौन सी तरंग सिर्फ ठोस पदार्थों में ही चलती है? तो ये चलती है आपका एस तरंग। दसवां का हो जाएगा बी। कौन सी तरंग को भूगर्भीय तरंगे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका पी व एस तरंगे दोनों को। बारहवां है, महासागरों के नीचे भूपर्पटी की औसत मोटाई कितनी है? तो यहाँ हो जाएगा आपका सही आंसर पाँच किलोमीटर, बारह का ए। तेरह है, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसने और कब दिया था? तो ये दिया था आपका अल्फ्रेड वेगनर उन्नीस सौ बारह। रिंग ऑफ फायर किस महासागर पर स्थित है? तो ये है आपका प्रशांत महासागर पर। चौदह का ए हो जाएगा। पंद्रह है, प्रविष्ठान क्षेत्र किसे कहते हैं? तो परिविष्ठान क्षेत्र जो है वो आपका कहते हैं बी ऑप्शन, वह स्थान जहां प्लेट नीचे धंसती है। और लास्ट क्वेश्चन है, टी लाइट का निर्माण कैसे होती है? तो टी लाइट का जो निर्माण है हिमानी निक्षेपण से होती है। सोलह का हो जाएगा सी। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए, बाय बाय।